जीवन में सफलता पाने के लिए याद रखें चाणक्य की ये बातें, हर कदम पर मिलेगी कामयाबी। सफलता पाने के लिए हर व्यक्ति कठिन परिश्रम करता है, लेकिन कई बार दिन रात किए गए परिश्रम से भी मनचाहे परिणाम हासिल नहीं होते हैं, जिससे हमारा मन उदास हो जाता है। ऐसे में आचार्य चाणक्य के सिद्धांत और विचार हमारे लिए लाभदायक साबित हो सकते हैं। दरअसल आचार्य चाणक्य एक महान विद्वान और कुशल रणनीतिकार थे। उनकी नीतियां आज भी लोगों का मार्गदर्शन करती हैं। उन्होंने जीवन से जुड़े विषयों पर अपने विचारों को व्यक्त किया है। उनका मानना है कि जितना बड़ा हमारा लक्ष्य होता है, उतनी ही बड़ी परेशानी भी होती है। इन सभी चीजों का डटकर सामना करने वाला व्यक्ति ही सफलता हासिल करता है। अगर आप भी जीवन में सफल होना चाहते हैं तो आचार्य चाणक्य की इन बातों का पालन जरूर करें। इस जगह पर न रुके। चाणक्य नीति के अनुसार व्यक्ति को जीवन में कभी भी ऐसे स्थान पर नहीं ठहरना चाहिए जहां उसकी इज्जत न हो। यदि आप अपना आत्मसम्मान को प्राथमिकता देंगे तो आप एक सफल व्यक्ति बन पाएंगे। भाग्य के भरोसे न बैठे। इंसान को कभी भी भाग्य के भरोसे काम नहीं करना चाहिए। व्यक्ति अपनी मेहनत और लगन से अपना भाग्य बनाता है। इसलिए आचार्य चाणक्य कहते हैं कि इंसान को कठिन से कठिन स्थितियों में भी अपने लक्ष्य के प्रति अड़े रहना चाहिए। दूसरों की गलतियों से भी ले सबक। आचार्य चाणक्य के अनुसार अगर आप जीवन में सफल होना चाहते हैं तो आपको अपने साथ साथ दूसरों की गलतियों से भी सीख लेनी चाहिए। चाणक्य कहते हैं कि जो व्यक्ति दूसरों की गलतियों से सबक नहीं लेता है, वह अपने जीवन में तरक्की के लिए काफी संघर्ष करता है। साथ ही कई बार असफलताओं का भी सामना करना पड़ता है। असफलता का अफसोस न करें। आमतौर पर गलती या असफलता मिलने पर कुछ लोग पीछे हट जाते हैं, हालांकि ऐसा करना उचित नहीं है। आचार्य चाणक्य की नीति के अनुसार जो बीत गया उस पर कभी अफसोस नहीं करना चाहिए, बल्कि अगली पारी के लिए खुद को तैयार करना चाहिए। अगर आपको यह शुभ विचार और कहानी पसंद है तो कृपया शेयर, लाइक या कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।